हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना चैनल ट्रिकी बाय US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं nilambar pitambar university Medininagar में पढ़ने वाले BA BSc BCom honours वाले सेमेस्टर 2 जिनकी सेशन 2022 से 2026 होंगे, उनके लिए मैं सीसी फाइव के Maths कम्युनी कम्युनिकेशन थिंकिंग एनालिसिस से संबंधित महत्वपूर्ण पेपर सीसी फाइव का एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आपके आने वाले एग्जाम में तहलका मचा देगा दोस्तों। इसीलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को कोमल हाथों से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, जितना होके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, क्योंकि आज मैं आप लोग को मैथ से संबंधित क्वेश्चन के साथ ही बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके अर्थात ट्रिकी के माध्यम से बताने वाला हूं, जिसके माध्यम से आप ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि किस तरह से आपका क्वेश्चन पैटर्न रहेगा और कैसा क्वेश्चन रहेगा, जिसको आप चुटकियों से किस तरह से आप बना सकते हैं, उस सब के बारे में हम इस वीडियो में देखते हैं। जैसा कि जैसा कि आप जानते हैं, mathematics and computational thinking and analysis से संबंधित मैं आप लोग को सिलेबस दे दिया हूं, साथ ही उसमें क्वेश्चन पैटर्न को भी बारे में जिक्र कर दिया हूं। अगर आप उससे वीडियो को नहीं देखे होंगे तो मेरे चैनल में जाकर उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा और हाँ, मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपसे संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो को अपनी चैनल पर डालता हूँ और जिसे देखकर आप ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। तो चलिए आज मैं आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो आपको एग्जाम में आएंगे और किस तरह से आप क्वेश्चन को हल कर सकते हैं, उस सब के बारे में मैं आपको बहुत ही शानदार तरीके से बताने वाला हूं, ताकि आप चुटकी बजाते ही उस क्वेश्चन को स्वाहा कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, आप हिंदी मीडियम वाले होंगे चाहे इंग्लिश मीडियम वाले होंगे, कोई भी आप रहिएगा उसका कोई दिक्कत नहीं है, आप इस मेथड को अच्छी ढंग से जान लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन कर रहा है find the find the range of the series, अर्थात आपका सीरीज दिया हुआ रहेगा। अब आप लोग को रेंज ज्ञात करना होगा। रेंज को हम लोग हिंदी में परिसर कहते हैं। तो परिसर अर्थात रेंज बनाने के लिए इसका ए, इसका एक फार्मूला होता है। आपको इसमें क्या करना होगा, तो सबसे अधिकतम संख्या में से न्यूनतम संख्या को घटाकर आप रेंज प्राप्त कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर आपको बनाया हुआ मिल रहा है। देखिए यहाँ पर सबसे अधिकतम संख्या यहाँ पर उनचास है, जबकि सबसे कम संख्या क्या है, एक है। तो हम इन दोनों को अंतर कर देते हैं तो इससे हमको रेंज प्राप्त हो सकता है। ये क्वेश्चन आपको आ भी सकता है या फिर इसी के आधार पर आपका और क्वेश्चन आएंगे जिसको आप चुटकियों से बना सकते हैं। इसके बनाने का आसान तरीका क्या है, अधिकतम संख्या में से न्यूनतम संख्या को घटा दीजिएगा तो इस तरह से आप रेंज प्राप्त कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? तो जैसा कि आप जानते हैं केंद्रीय प्रवृत्ति के तीन माप होते हैं, कौन कौन से होते हैं? तो पहला होता है माध्य, दूसरा बहुलक होता है, तीसरा का माध्यिका होता है। अर्थात तीन प्रवृत्ति के माप होते हैं। तो चौथा ये माप जो विचलन है ये माप नहीं होता है, इसीलिए right answer option number D हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन फैलाव फैलाव का माप नहीं है, अर्थात कौन से फैलाव का माप नहीं निकलता है उसके बारे में बता रहा था, इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, अर्थात इनमें से कोई नहीं फैलाव का माप है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ कह रहा है कि तीन तीन दस दस चार सात दस पाँच का माध्य विचलन एमडी माध्य के द्वारा प्राप्त करें, अर्थात हमको माध्य के द्वारा हमको एमडी निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग माध्य निकालेंगे। तो माध्य निकालने का सबसे आसान तरीका है कुल प्रेक्षणों का योगफल बटा कुल संख्या, अर्थात जो डाटा दिया हुआ है उसको सबको हम जोड़ देंगे और जितना डाटा का संख्या होगा उससे हम भाग दे देंगे। तो यहाँ पर जोड़ने के बाद हमारा उनचास आ गया और डाटा कितना, संख्या कितना था सात, अगर उसको हम डिवाइड करते हैं तो हमारे यहाँ पर सात प्राप्त होता है। इसके बाद हम लोग माध्य विचलन अर्थात एमडी निकालने के लिए एमडी निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो माध्य आया है उसको हम लोग वन बाई सेवन कर देंगे और जो माध्य आया है अर्थात दिए गए डाटा में से हम माइनस करेंगे, अर्थात थ्री में से सेवन को माइनस करेंगे फिर प्लस करेंगे, इसके बाद से टेन में से अर्थात दस, दस में से सात को घटाएंगे फिर प्लस करेंगे, इसके बाद फिर दस में से एक, क्योंकि हमारा डाटा तीन बार दिया है दस दस, जैसा जैसा यहाँ पर जो देख रहे हैं इस डाटा में से हम लोग सेवन सेवन माइनस करके यहाँ पर करते हैं। अगर हम इसको कैलकुलेशन करते हैं तो हमको राइट में आंसर प्राप्त होता है one by one by seven गुने अठारह, अर्थात अठारह कट नहीं रहा है, इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा अठारह बटा सेवन। अर्थात इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। एमडी निकालने का आसान तरीका इस तरह से है। आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको माध्य निकालना है। माध्य निकालने के बाद जितना आ जाएगा उसको वन बाई जितना माध्य होगा उसको बटा में लिख दीजिएगा। इसके बाद जो दिए गए आंकड़ा होगा उसमें से माध्य को घटाकर सभी, सभी आंकड़ों को जोड़ दीजिएगा। इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का विचलन क्या होता है, अर्थात विचलन ज्ञात करना है। तो विचलन के लिए एक डायरेक्ट फार्मूला होता है, आप फार्मूला को याद कर लीजिएगा। इसका फार्मूला है N square minus one by twelve. यह फार्मूला से आप ज्ञात कर सकते हैं। यह निकालने का प्राकृतिक संख्याओं को विचलन निकालने का एक फार्मूला है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो प्रथम प्रा, एन प्राकृतिक संख्याओं में जिसमें एन सम है का माध्य विचलन एमडी निकालने का है। तो इसका आसान तरीका फार्मूला क्या हो जाएगा, एन बटा फोर होता है। इस तरह से आप निकाल सकते हैं।
इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है, अगर किसी डाटा का विचलन 121 है तो उसका मानक विचलन क्या होगा। तो मानक विचलन के लिए एक फॉर्मूला होता है, अर्थात एस डी बराबर होता है रूट दिए गए आंकड़ा, जो आंकड़ा दिया होगा उसका रूट निकाल देना है। तो यहाँ पर 121 दिया है तो एक सौ इक्कीस किसका वर्गमूल होता है, तो 11 का होता है, इसीलिए 11 आंसर हो जाएगा। इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। हाँ, इसके बाद नेक्स्ट कहता है माध्यिका से माध्य विचलन का मान क्या होता है, तो यह सबसे कम होता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो देख रहे हैं यह आपका प्रायिकता से संबंधित है। प्रायिकता का अर्थ होता है संभावना, अर्थात संभावित होना। प्रायिकता का मान जीरो से लेकर एक के बीच में होता है और प्रायिकता निकालने का बहुत ही आसान तरीका होता है। एक आपको फॉर्मूला बता दे रहा हूँ, उसको याद करना होगा। यहाँ पर एक फॉर्मूला होता है, अर्थात यहाँ पर P A plus P dash A equal to one होता है। इसको हम लोग कहते हैं यस नो प्रोमिस, अर्थात घटित परिणामों प्रायिकता, घटित परिणामों की प्रायिकता, घटित नहीं परिणामों की प्रायिकता इक्वल टू वन होता है। यहाँ पर ये जो देख रहे हैं यह पॉजिटिव के लिए होता है या नेगेटिव के लिए होता है। इन दोनों को जोड़ने के बाद हमारा वन प्राप्त होता है। अर्थात कोई का प्रायिकता दिया हुआ रहेगा तो आपको अन्य प्रायिकता निकालने के लिए कह देगा, तो वन में से दिए गए प्रायिकता को घटा दीजिएगा। तो जैसा कि यहाँ पर आपको दिया हुआ है, कह रहा है यदि P A equal to zero point five three दिया हुआ है तो पी ए डैश का प्रायिकता क्या होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, वन में से दिए गए प्रायिकता अर्थात जीरो पॉइंट सेवन फाइव को मल्टी माइनस करते हैं तो हमारा जीरो पॉइंट फोर सेवन प्राप्त होता है। इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा, अगर S equal to one two three four five and six U और ई बराबर वन टू है तो उसका क्या हो जाएगा, तो ई नहीं के प्रायिकता क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर वन वन थ्री दिया हुआ है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कौन सा नंबर नहीं है, इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अगर पी ई पी अगर ई वन और ई टू परस्पर उप अपवर्जित है और P E one equal to zero point three two है और P two P E equal to zero point two three है तो ये दोनों का क्या होगा, तो इसको कुछ नहीं करना है, आपको ऐड कर देना है, आंसर प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, अगर एक सिक्के को एन बार उछाला जाता है जहाँ एन एक प्राकृतिक संख्या है तो इसके प्रतिस्पर्ध स्मृति में क्या होगा, तो इसका एन के पावर टू के पावर एन हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, अगर दो पासों को एक साथ फेंका जाए तो संभव संभव परिणामों की संख्या क्या होगी? तो जैसा कि आप जानते हैं, एक पासा में छः पहलू होते हैं, अर्थात घटना छः बार होगा। उसी तरह से एक और पासा में छः होता है, अर्थात छः गुनी छः कर देंगे, छत्तीस संभावित घटना होंगे। इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मानक विचलन ओरिजिन जिसको मूल्य में बदलाव से होता है, क्या होता है? यह स्वतंत्र होता है। इसके बाद नेक्स्ट है, मानक विचलन पैमाने में परिवर्तन होता है कि किस पर आधारित होता है? तो यह आश्रित होता है, इसीलिए। इसके बाद अगला कह रहा है, अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का मानक विचलन क्या होता है? तो मानक विचलन निकालने का एक फॉर्मूला होता है जिसको आपको हम पहले बता दिए थे, उसमें हो जाता है एन स्क्वायर माइनस वन बटा ट्वेल्व, अर्थात यहाँ प्राकृतिक संख्या कितना है तो यहाँ पर सौ दिया है, अर्थात सौ का स्क्वायर करेंगे तो सौ का स्क्वायर करेंगे तो अर्थात यहाँ पर दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ हो जाएगा, सौ में से एक घटा देंगे तो निन्यानवे हो जाएगा, निन्यानवे बटा बारह हो जाएगा। अगर कट रहा है तो काटेंगे, नहीं तो राइट आंसर ये हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन करा, माध्यिका द्वारा मध्य विचलन एमडी निकालने का सूत्र क्या होता है? तो इसका राइट आंसर इस तरह से आपको निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ कह रहा है if if P A equal to zero point five three then P not A equal to, तो यहाँ पर जैसा कि आपको बताए थे यहाँ पर आपको निकालना है तो वन में से आप जीरो पॉइंट फाइव थ्री को माइनस कर देते हैं तो जीरो पॉइंट फोर सेवन ज्ञात कर सकते हैं। इस तरह से आप बता सकते हैं। इसके बाद आपको प्रायिकता से संबंधित देगा तो प्रायिकता के ही होता है घटित परिणामों की संख्या बराबर कुल परिणामों की संख्या होता है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कह रहा है अच्छी तरह से फेंकी गई फेंटी गई पासे की एक गड्डी से दो पत्ते खींचे जाते हैं, तो इसको आपको प्रतिस्पर्ध स्मृति में अवयव की संख्या ज्ञात करना है, अर्थात जितना पासा घट होगा उसको आपको क्या कर देना होगा माइनस, अर्थात जो पासा दिया होगा उसको आपको यहाँ पर नीचे लिख देना होगा। इस तरह से आप लिख सकते हैं। अर्थात यहाँ पर जैसा कि जानते हैं पासा में कितने सॉरी यहाँ पर ताश में कितने कार्ड होते हैं तो बावन होते हैं, तो सी को आपको ऊपर बावन रहेगा और जितना आपको पासा निकाल लिया जा सॉरी यहाँ पर जितने पत, पत्ते निकालते हैं वहाँ पर माइनस कर दीजिएगा। तो यहाँ पर दो पत्ता निकल रहा है इसलिए इतना राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम दो पत्ता वहाँ से निकालते हैं तो इस तरह से हम यहाँ पर बता देते हैं, इस तरह से आप बता दीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है सात व्यक्तियों की एक पंक्ति में बैठना है, दो विशिष्ट व्यक्ति एक दूसरे के अगल बगल बैठ बैठे, ये इसकी प्रायिकता क्या होगा उसको बारे में बताना है। तो जैसा कि आपको बताए थे सात, इसमें से आपका दो व्यक्ति हो जाता है, तो यहाँ पर टू इमेजिनरी बटा सेवन आई। इसका अर्थ ही होता है कि दो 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 दो, यहाँ पर सिक्स है तो सिक्स के बाद फाइव हो जाएगा, से फोर हो जाएगा। आपको इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर बता सकते हैं जो यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर बताया गया है, व्याख्या में बताया गया है कि सात व्यक्ति एक पंक्ति में बैठते हैं तो सेवन बटा P, seven P seven P हो जाएगा। तो सेवन आई तरीके से हल बैठते हैं तो विशिष्ट व्यक्तियों को अलग अलग बैठना है तो उनको एक व्यक्ति मानेंगे और बाकी पांच व्यक्ति को हम सिक्स पी इतना मानकर तरीके से हल कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट कहता है किसी भी प्रायिकता का मान होता है। जैसा कि आपको हम बता दिए थे प्रायिकता का मान जीरो से लेकर वन के बीच में होता है, कभी भी इसका मान ऋणात्मक में नहीं होता है। इसका मान जब भी होगा तो जीरो पॉइंट जीरो से लेकर एक के बीच में ही होता है, इसीलिए right answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करा, अगर किसी घटना का प्रतिकूल संयो संयोगानुमात अनुपात एम अनुपात एन है तब पी ई इक्वल टू क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एन बटा M N M plus N हो जाएगा। इसके साथ ही चलिए हम लोग आगे देखते हैं। तो निम्नलिखित डाट, डा, डाटा सेट की सीमा क्या होगी, अर्थात डाटा सेट की सीमा निकालने का सबसे आसान तरीका आपका है जो दिया गया है वहाँ पर आपको अधिकतम में से न्यूनतम को घटा दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए चौबीस, चौबीस में से अगर हम बारह को माइनस करते हैं अर्थात चौबीस माइनस बारह को करते हैं तो हमको ट्वेल्व प्राप्त होगा, अर्थात right answer option number B हो जाएगा। उसी तरह से अगला देखते हैं तो डेट डाटा की सीमा की गणना करना है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे तो सबसे अधिकतम यहाँ पर पच्चीस दिया हुआ है, पच्चीस में से पाँच घटाएंगे तो राइट आंसर बीस हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन करा, यदि किसी डाटा सेट का विचलन सोलह है तो मानक विचलन क्या होगा? तो इसका राय देखिए यहाँ विचलन डाटा दिया है सोलह, तो सोलह को अगर हम स्क्वायर करते हैं अर्थात यह रूट में लिखते हैं सोलह को तो चार प्राप्त होगा, इसीलिए राइट आंसर फोर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट कह रहा है किसी डाटा सेट का विचलन पच्चीस है तो इसका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, इसका स्क्वायर कर दीजिएगा, राइट आंसर आ जाएगा। इसके बाद कह रहा है निम्नलिखित डाटा का विचलन ज्ञात करना है तो विचलन का ज्ञात करने का आसान तरीका बताए थे, क्या बताए थे, अधिकतम में से न्यूनतम को घटा दीजिएगा, यहाँ पंद्रह में से चार को घटाइएगा पंद्रह में से चार को हम लोग माइनस करते हैं तो पंद्रह में से चार को घटाते हैं तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा, जो ऑप्शन में नहीं दिया है, इसीलिए राइट आंसर यहाँ पर तीन होना चाहिए था, ये गलत दिया है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो डाटा में से आपको विचलन की ज्ञात करना है तो अठारह में से आपको कितना, अठारह में से दस को घटा दीजिएगा, right answer option number D हो जाएगा आठ। अगला क्वेश्चन कर रहा है, किसी डाटा सेट का विचलन 25 है तो मानक विचलन क्या होगा, तो इसका राइट आंसर पाँच हो जाएगा। इसको आप स्क्वायर कीजिएगा तो ये पाँच का स्क्वायर है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, डाटा के विचलन की गणना कीजिए, अर्थात गणना करने का तरीका है, आपको आगे में से पीछे को माने सबसे बड़ा में से इसको घटा दीजिएगा, राइट आंसर आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, इसमें से अगर 18 में से आप 10 घटाते हैं तो राइट आंसर ही हो जाएगा, जो यहाँ पर आपका गलत दिया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, किसी डाटा का मानक विचलन छः है तो विचलन विचरण क्या होगा, तो विचरण यहाँ पर देखिए मानक दिया हुआ है, तो मानक का ही आप जैसे कि यहाँ पर देखे होंगे, यहाँ पर हम देखिए स्क्वायर देखे थे, तो यहाँ पर जो नंबर दिया हुआ है सिक्स किसका स्क्वायर है, तो किस, किसका वर्गमूल है, तो छः छत्तीस का, इसीलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ऐसे किसी डाटा का मानक विचलन फिर वही है, तो ये आठ का स्क्वायर अठारह चौंसठ होता है, तो राइट आंसर आपका ये हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसके बाद करा डाटा का माध्य विचलन ज्ञात करें, अर्थात हमको माध्य विचलन ज्ञात करना है। जो पहले बताए थे उसी के आधार पर हम लोग माध्य विचलन ज्ञात करेंगे। सबसे पहले उसको माध्य निकालेंगे, माध्य निकालने के बाद माध्य विचलन निकालना होगा, तो इस तरह से निकालिएगा तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 3.6। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, किसी डाटा का माध्य विचलन चार है तो मध्य मध्य से पूर्व अंतर का औसत क्या होगा, तो इसका राइट आंसर भी चार आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, यदि भिन्नता का गुणांक तीस प्रतिशत है और माध्य साठ प्रतिशत है तो मानक विचलन क्या होगा, तो इसका हम लोग राइट आंसर अर्थात हम लोग को एस डी बराबर हो जाएगा, तो यहाँ देखिए साठ का कह रहा है कितना प्रतिशत कर रहा है तीस, तो तीस बटा हम लोग सौ करेंगे, जीरो से जीरो जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे, अर्थात यहाँ राइट आंसर अठारह हो जाएगा। इस तरह से हम लोग निकालेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, किसी डाटा सेट के लिए विभिन्नता का गुणांक बीस प्रतिशत है, यदि माध्य पचास है तो विचलन मानक विचलन क्या होगा, अर्थात एस डी क्या होगा, तो अभी तुरंत बताए थे, 50 का 20 बटा सौ करते हैं, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल करते हैं तो दस दूना के बीस, राइट आंसर ई हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यदि किसी डाटाबेस का मानक विचलन, यहाँ पर देखिए मानक विचलन दिया हुआ है और माध्य दिया है तो विभिन्नता निकालना है, तो चलिए इसको भी हम लोग बना लेते हैं। यहाँ पर हमारा दस दिया हुआ है और यहाँ पर हमको विभिन्नता का गुणांक निकालना है, तो यहाँ पर हमारा माध्य दिया है पचास, तो पचास गुने एक्स बटा सौ करते हैं, तो सौ करते हैं तो देखिए इस जीरो से जीरो को कैंसिल कर देते हैं। इसके बाद देखते हैं तो ये टू बार में यहाँ कट जाता है, इसको हम लोग टू से काट देते हैं। इसके बाद यहाँ टू है तो टू को उधर ले जाते हैं तो एक्स इक्वल टू हमारा क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी प्रतिशत। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस तरह से आप क्वेश्चन को बनाइएगा, क्योंकि इसी से आधारित आपका क्वेश्चन पूछेगा, आप इस मेथड से आप बना सकते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ पूछ दे रहा है तो डायरेक्ट हम निकालते हैं। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले करेंगे साठ का पंद्रह प्रतिशत कर रहा है तो पंद्रह बटा कर सौ करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल काटेंगे। और यहाँ देखिए पंद्रह है तो पंद्रह को अगर हम तीन से काटते हैं तो दो बार में पाँच से काटते हैं तो तीन बार में कटेगा, ये दो बार में कटेगा, दो से दो इसको कैंसिल करते हैं, तीन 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 के नौ, राइट आंसर ही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, एक सेट की सीमा पच्चीस है, यदि न्यूनतम मान दस है तो अधिकतम मान क्या होगा, तो इसको आपको क्या कर देना है, तो यहाँ पर देखिए न्यूनतम मान और सीमा दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, इसको हम लोग राइट आंसर इसे इस तरह से बता देंगे, पैंतालीस हो, सॉरी यहाँ पर हम दोनों को जोड़कर भाग दे देंगे तो इस तरह से हम दोनों को क्या करेंगे, यहाँ पर हमारा पच्चीस दिया हुआ है और मान यहाँ पर दिया है दस, तो ये दोनों को ऐड करेंगे तो उच्चतम सीमा हो जाएगा, अर्थात आपका पैंतीस आंसर हो जाएगा, क्योंकि सीमा का मोटाई दिया हुआ है, न्यूनतम सीमा दिया है, तो दस में से हम पंद्रह को पच्चीस को जोड़ देते हैं तो पैंतीस प्राप्त होता है। Right answer option number B हो जाएगा। इस तरह से आप उच्चतम सीमा निकाल सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन करा, फैलाव के किस माप को माध्य से वर्ग अंतराल के औसत के रूप में परिभाषित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विचलन को। इसमें आपका कुछ कुछ क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल टाइप के रहेंगे और कुछ क्वेश्चन थ्योरी टाइप के रहेंगे। तो यहाँ देखिए थ्योरी टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है, फैलाव का कौन सा माप किसी डाटा सेट में उच्चतम और न्यूनतम मानों के बीच का अंतर होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए श्रेणी। इसके बाद नेक्स्ट कह रहा है, प्रसरण का वर्गमूल लेकर प्रकीर्णन के लिए के किस माप की गणना की जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मानक विचलन का। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है, फैलाव के किस माप को माध्य से पूर्ण अंतर के औसत के रूप में परिभाषित की जाती है, तो इसका राइट आंसर माध्य विचलन का। इसके बाद है, माध्य के सापेक्ष डाटा के प्रसार की तुलना करने के लिए फैलाव का कौन सा माप उपयोगी होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है, फैलाव का कौन सा माप प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है और डाटा की सापेक्ष परिवर्तनशीलता को अंकित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विभिन्नता का गुणांक। अगला क्वेश्चन कह रहा है, एन अवलोकनों को के एक सेट के माध्य या औसत की गणना करने का सूत्र क्या होता है? तो इसका right answer option option number A हो जाएगा, प्रेक्षणों का योगफल बटा एन, अर्थात कुल प्रेक्षणों का योगफल बटा कुल संख्या से हम माध्य या औसत ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद माध्यिका ज्ञात करने के लिए कह रहा है, तो डाटा के सेट का माध्यिका ज्ञात करने का तरीका क्या हो जाएगा? तो इसका n plus one by two के द्वारा हम माध्य ज्ञात कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ कह रहा है मानक विचलन के सूत्र के लिए ये किसको विचलन किया जाता है उसके बारे में यहाँ पूछ रहा है। का right answer option number B हो जाएगा। तो इस तरह से मैं आपको माध्य, आपका ये जो देख रहे हैं आपका क्वेश्चन माध्य, माध्यिका और बहुलक से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसमें आपको माध्य निकालने के लिए कह देगा, बहुलक कह देगा, आपको परिसर निकालने के लिए कह देगा। अगर माध्य कह देगा तो माध्य के लिए आप याद कर लीजिएगा कि आपको माध्य निकालने के लिए कह देगा तो कुल प्रेक्षणों का योगफल सिग्मा एफ आई बटा एफ कर दीजिएगा, उससे आप माध्य निकाल लीजिएगा। माध्यिका निकालने के लिए तो माध्यिका दो तरह से, सबसे पहले आपको माध्यिका निकालना होगा तो सबसे पहले उसमें आपको पदों को देखना होगा कि सम है कि विषम है। सबसे पहले आप माध्यिका निकालने के लिए उसके आरोही क्रम में सजाइएगा, आरोही क्रम में सजाने के बाद उसमें देखिएगा कि कितना आपका नंबर ऑफ है। अगर सम रहता है तो दो पदों को जोड़िएगा, अगर विषम रहता है तो एक पदों को जोड़ के आप निकाल सकते हैं। और इसके बाद बहुलक ज्ञात करने के लिए उसमें देखेंगे जिसकी संख्या अधिकतम होती है, अर्थात जो संख्या बार बार आता है उसी को हम लोग बहुलक करते हैं। तो आई होप ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह से मैं आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहूँगा। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।